Guys welcome back to Himachal Gyan. तो आज हम डिस्कस करेंगे पिछले कल 18 अप्रैल 2021 को JUNIOR ENGINEER CIVIL का पेपर हुआ है और ये POST CODE है 882। इसका मैं जीके सेशन को यहाँ पे डिस्कस करूँगा और आप अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। सर्च करना है आपको simply Himachal underscore Gyan. And guys आपको चैनल को भी सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। चलिए डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which is the first launch vehicle of the ISRO that will entirely carry the satellites of private players? तो ये लॉन्च व्हीकल आपका PSLV C51, option number C इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which financial institution has recently approved 4 India projects including Chhattisgarh Chirag and trip 2? तो इसको अप्रूव्ड किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ठीक है, राइट आंसर रहेगा वर्ल्ड बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of new digital payment application launch recently by the India Post Payment Bank? तो ये कौन सी new digital payment application launch की है पोस्ट पेमेंट बैंक ने? तो ये है आपकी डाक पे, option number B. Next question है रीजनिंग के, which is different from the rest, 31, 41, 51, 61। तो ये आपके ऑड नंबर है जो कि 51 यहाँ पे ऑड नंबर नहीं है क्योंकि ये 17 से डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चेयर एंड वुड आपको इसका रिलेशन बताना, जैसे चेयर आपकी वुड से बनती है वैसे इनमें से बताना कि कौन सी चीज़ किससे बन रही है। तो जैसे ग्लास है तो ग्लास से मिरर बन रहा है, तो यहाँ से ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है गाइज, इसका मुझे जैसे लिखा हुआ है कि ये जो second, six, ninth and twelve letters इसमें से अगर आपको निकालने हैं और इससे कोई वर्ड बनेगा तो उसको आप उसका लास्ट आंसर आपको लास्ट लेटर आपको बताना कौन सा होगा। तो आप इसको खुद सॉल्व कर लेना, इसका मुझे कोई आंसर नहीं मिला है। तो अगर किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं और उसका आंसर जरूर देख लें जो इसको वीडियो को देख रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है missing term in the letter, ये सीरीज़ दे रखी है, आपको बताना है इसमें से इसमें कौन कौन से लेटर आएंगे। तो ये सीरीज़ जैसे ये, बन, ये बनेगी आपकी सीरीज़ सी सी, यहाँ आएगा सी सी ए, मतलब यहाँ पे आएगा ए, इसके बाद ये बन रही है सी सी बी, फिर इसके बाद सी सी ए, फिर C C B, C C A, C C B and, and last में आएगा आपका सी। तो ये है आपकी ए सी ए डबल सी, तो ऑप्शन नंबर आपका आएगा ए। इस तरह से उसको सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आते हैं हिस्ट्री से, the term iron literary means. तो ये आयरन का मतलब क्या होता है, ये होते हैं आपके ऑफ हाई वर्थ, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the capital of Kuru Mahajanapada was located at, मतलब करु महा महाजनपद की राजधानी कहाँ पर स्थित थी? तो ये थी हस्तिनापुर, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Mahmud Ghaznavi plunder Somnath temple, किस वर्ष महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को लूटा था? तो ये आपका है ऑप्शन नंबर डी 1025 ईस्वी में।
अगला क्वेश्चन है which Delhi Sultan introduce the Gaz e Sikandari of 32 digit for measuring cultivated fields. तो ये आपके सिकंदर लोदी ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें रहेगा आपका नन ऑफ दीज. नेक्स्ट है battle of Plassey was fought in which year. तो ये हुई थी, कल ही क्वेश्चन डिस्कस किया था मैंने, तो ये है आपका फिफ्ट, सेवनटीन फिफ्टी सेवन में, सतारह सौ सत्तावन में ये हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kesari and Maratha are the works of. Kesari and Maratha किसके कार्य हैं? ये है आपके Bal Gangadhar Tilak, option number D इसमें राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है Jhumar is a folk dance, ये फोक डांस कौन सी स्टेट का है? तो ये राइट आंसर रहेगा option number A Haryana. Next आपका Titan is a satellite of which planet. तो कौन से प्लेनेट का या ग्रह का उपग्रह है, मतलब टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? तो ये है सैटर्न, तो शनि का, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है Deccan plateau is located in which part of India. तो डेक्कन प्लेटू कहाँ पे है? ये आपके साउथ रीजन में है, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है what is the approximate percentage of nitrogen in the earth atmosphere. तो ये है आपकी 78 परसेंटेज, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है Pampas is a grassland of which country. तो ये कौन से कंट्री में ये ग्रासलैंड है पंपास? ये आपके हैं अर्जेंटीना, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Amur rivers flow in which country. ये अमूर रिवर जो है ना ये चाइना और रशिया के बीच में बहती है, तो इसका राइट आंसर अभी मुझे कोई कंफर्म आंसर नहीं मिला है कि कौन सा होगा इन दोनों में से, तो अगर आपको किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता सकती हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है Nagapattinam oil refinery is located in which Indian state. ये आपकी है तमिलनाडु में, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है Telangana state come came into existence in which year. ये जो राज्य है तेलंगाना किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो इस ये बना था आंध्र प्रदेश से अलग होके 2014 में, राइट आंसर ये है। अगला क्वेश्चन है कि which articles of Indian constitution deal with culture culture and education rights. तो ये आर्टिकल आते हैं आपके आर्टिकल 29 एंड 30, आर्टिकल 29 एंड आर्टिकल 30। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not a constitutional body. इनमें से कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? तो इसमें से आपका नीति आयोग, ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। नेक्स्ट है आपका कि white colour is formed by mixing which colours. कि वाइट कलर जो है इनमें से कौन से कलर से बनता है? तो ये आर आर वी जी से बनता है, रेड ब्लू एंड ग्रीन से आपका वाइट बनता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है soda ash is, soda ash क्या है? ये आपका सोडियम कार्बोनेट है, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। Next one is syphilis is caused by, ये किसके द्वारा होती है, किसके कारण से होता है? ये बैक्टीरिया की वजह से होता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपको अपोजिट पर बताना है जुडिशियस का।
जो इसका अपोजिट वर्ड रहेगा आपका इनडिस्क्रीट, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर है। अगला आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है, stealing from the writings of the others. अगर आप किसी भी आ, किसी के कार्य को चोरी करते हो तो उसको कहते हैं आप प्लेजिरिज्म, प्लेगिरिज्म या प्लेजरिज्म। ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि Rajesh has come up fill in the blank a problem. तो Rajesh has come up against a problem, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि ईडियम बतानी है आपको four in the mouth, four in the mouth इसकी राइट आंसर रहेगा option number C to be furious, बहुत ज़्यादा एंग्री हो जाना। नेक्स्ट हिंदी के क्वेश्चन है, गाय का संधि विच्छेद बताना है, तो इसका संधि विच्छेद होगा गै प्लस अक, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है अमरण में समास, जिसमें भी आ आता है, मतलब सबसे पहले आ, तो ये होगा अव्ययी भाव, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है स्वतंत्रता का विशेषण, एडजेक्टिव बताना है आपको इसका, तो स्वतंत्र का एडजेक्टिव होता है, विशेषण होता है स्वतंत्रता, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर है, option number C right answer है। नेक्स्ट है पुत्र का पर्यायवाची बताना है, तो पुत्र का पर्यायवाची होगा इसमें तनय, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के, पहला है state game of Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh की राज्य का खेल है वॉलीबॉल, तो ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है as per census 2011 scheduled tribe population of Himachal Pradesh, अनुसूचित जनजाति की आबादी कितनी है हिमाचल प्रदेश में, तो ये आपकी है तीन लाख बानवे हज़ार एक सौ छब्बीस, तो ये option number B right answer है। अगला क्वेश्चन है कि Bhojri festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh, इसका मुझे कोई राइट आंसर नहीं मिला है, तो गाइज आपको अगर पता है ये कहाँ पे बनाया जाता है फेस्टिवल तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है Gasota fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh, इसको बनाया जाता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो ऑप्शन में नहीं है तो नन ऑफ these होगा। नेक्स्ट है Van Ganga is tributary of which river of Himachal Pradesh, तो वान गंगा है आपकी कांगड़ा में और ये है ब्यास की ट्रिब्यूटरी, ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है highest mountain peak of Himachal Pradesh located in in which district, सबसे ऊंची पर्वत चोटी किस जिले में है, ये आपकी किन्नौर में। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कौन सी है सबसे ऊंची चोटी। नेक्स्ट है Tso Moriri lake is located in which district of Himachal Pradesh, तो ये हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, ये आपकी पड़ती है लद्दाख में, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी रहेगा, ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है Chuhar valley is located in which district of Himachal Pradesh, ये आपकी पड़ती है मंडी डिस्ट्रिक्ट में, चुहार वैली। नेक्स्ट है जेड्स आर, जेड क्या है, ये आपके हैं बुद्धिस्ट हैं, तो ऑप्शन नंबर इसमें सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि Darkoti dominion in Himachal Pradesh was founded by, तो इसको फाउंड किया है, इसके संस्थापक थे Durga Singh, option number A. Next है Shimla town was founded by, Shimla नगर की स्थापना किसने की थी, तो ये की थी मेजर कनेडी ने, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका कि हिमाचल प्रदेश में ये जो आ, मस्त मसतगढ़ किला कहाँ पे स्थित है? तो ये जो मसतगढ़ फोर्ट है या मैं मस्तगढ़ फोर्ट है कहाँ पे है हिमाचल प्रदेश में? ये आपका पड़ता है नूरपुर, नूरपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which is popularly known as Pahari frontier Gandhi. तो पहाड़ी सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? ये आपके हैं Bhajumal, option number C. Next है life of Raja Shamsher Prakash और सिरमौर वाज रिटन बाय, ये बुक किसने लिखी है? तो ये लिखी थी बाल गोविंद ने, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which is the smallest dam in Himachal Pradesh, सबसे छोटा डैम कौन सा, सबसे छोटा बांध कौन है? ये आपका है, आई थिंक ये पनो नहीं होगा, यहाँ पे पंडो होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। Next and the last question है कि couscous the staple food of which region has been recently included in the UNESCO culture heritage list. तो कौन से रीजन का है ये? आप ये है नॉर्थ अफ्रीका का, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर है। ठीक है गाइस, तो ये थे क्वेश्चन। अगर आपको कोई भी जो भी मैंने क्वेश्चन नहीं बताए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में उनको बता सकते हैं। तो ठीक है, नेक्स्ट सेशन में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।